हेलो दोस्तों मैं हूं राज पुसर्फ राज और आप देख रहें सिफ्ट एक तो दोस्तों अभी इंडिया में नोक्या का सी 20 लौंच हो रखाता पहले से ही अब इंडिया में उसका अपग्रेड वर्जन आया है नोक्या सी 20 पलस जो कि अभी हाली में चीन में लौंच हो अब इंडिया में आ गया है जो कि Realme जैसे MI जैसे जो बजट फोन आते हैं उनको टक्कर देने के लिए तो फोन में क्या-क्या खूबी आए हम आज आपको बताने वाले हैं वीडियो में बने रहें वीडियो पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी न भूले चैनल सब्सकाइब कर दीजिए बैल आइकन दावाना बिल्कुल भी न भूले क्योंकि म गो एडिशन पर चलता है फोन में 6.5 इंच की HD प्लस डिस्पले जो की 720-1600 पिक्सल डिस्पले देती है जिसके साथ 29 एस्पेक्ट रेशियो मुझूद है इसके अलावा फोन ओक्ता कोर यूनिशॉप SC9863 परसेशर से लेस है जिसके साथ 3GB RAM मिलती है फोटोग्राफी के लिए फोन में ड्यूल रियल कैमरा दिया गया है जिसमें 8 मेगा पिक्सल का प्राइमिरी कैमरा के साथ 2 मेगा पिक्सल का डैप्ट सेंसर मुझूद है सेलफी वा वीडियो कोलिंग के लिए इस फोन में 5 मेगा पिक्सल का कैमरा मुझूद है दोनों ही कैमरा LED फ्लेश के साथ आते हैं नोकिया C20 प्लस में 32GB तक की स्टोरेज मिलती है जिसे माइक्रो SD कार्ड के जरिये 256GB तक एक्सपेंडेबल किया जा सकता है अगर बात करें कनेक्टिविटी की तो इसमें 4G LTE वाइफाई 802.11 BGN ब्लूटूथ 4.2 GPS A GPS FM रेडियो माइक्रो USB और 3.5 mm का हेड़फॉन जैक सामिल है बोल पर मुझूद सेंसर में एक्सेलेरोमिटर, एम्बियन्ट लाइट और प्रोग्जिमिटी सेंसर सामिल है फोन में 4950 mAh की बैटरी दी गई है जो 10W चार्जिंग सपोर्ट के साथ आती है इसका डाइमेंशन 165.4 x 75.85 mm और वजन 204.7 ग्राम है तो दोस्तो यह थी स्पेसिफिकेशन अब इसके प्राइस की बात कर लेते हैं तो इसका प्राइस है 2GB और 32GB रोम में जो आता है उसका प्राइस है 8999 और अगर हम 3GB के प्राइस की बात करें 3GB तो उसमें आपको 9999 में यह मिलने वाला है जो कि एक बजट फॉन के इसाफ से बहुत अच्छा होने वाला है तो यही थी आज की वीडियो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले चैनल सब्सकाइब कर दीजे बैल आइकन दाबाना बिल्कुल भी ना भूले क्योंकि मैं ऐसे ही रिव्यू और ऐसी वीडियो टेक की वीडियो लाता रहता हूँ तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहूँ